नमस्कार, आप देख रहे हैं India News और मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। आजकल जैसे कि आपको पता है बारिश बहुत हो रही है और बारिश आते ही सबसे पहले हमारे दिमाग में dengue malaria जैसी डिजीजेज आती हैं। बरसात का मौसम बीमारियों को आमंत्रित करने का मौसम होता है, क्योंकि इस मौसम में बारिश से कई स्थानों पर वाटर लॉगिंग, कीचड़ व गंदगी से पैदा होने वाले मच्छर व बैक्टीरिया बीमारियां फैलाती हैं। इसके अलावा मौसम में नमी के कारण बैक्टीरिया अधिक पनपते हैं, जो पानी और फूड स्टफ्स को दूषित कर शरीर की बीमारियों का कारण बनते हैं। भारत के कई हिस्सों में भारी बारिश की वजह से बहुत समस्या पैदा हुई है। अभी पूरे देश का ध्यान कोरोना वायरस से बचाव में लगा हुआ है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन के डर के बीच बरसात का मौसम कई खतरनाक बीमारियों का स्वागत कर सकता है। ये बीमारियां बरसात के कारण होती हैं। अगर आप बरसात में होने वाली इन बीमारियों के बारे में जानकारी रखेंगे तो इससे बेहतर तरीके से बचाव कर सकते हैं। आइए बारिश के मौसम में होने वाली सभी बीमारियों के बारे में विस्तार से बात करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि आपको क्या-क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए इन सब बीमारियों से बचने के लिए।
नमस्ते, मेरा नाम डॉक्टर वैदेही दंडे है। अ, मैं एक चाइल्ड स्पेशलिस्ट हूँ। आज मैं आपको मानसून रिलेटेड इलनेस या बारिश में होने वाली बीमारियों के बारे में जानकारी दूंगी। अ, बारिश शुरू होते ही हमें अ, सुनाई देता है या न्यूज़ में आता है कि malaria के केसेस बढ़ गए या dengue के केसेस बढ़ गए। तो ये सब बीमारियां जो बारिश के मौसम में देखी जाती है उन्हें मानसून रिलेटेड इलनेस बोलते हैं। अ, dengue malaria के अलावा टाइफॉइड, हेपेटाइटिस, लेप्टोस्पायरोसिस ये बीमारियां भी बारिश के मौसम में देखी जाती है। अ, ये बीमारियां बच्चों को ही, अ, बड़ों को ही नहीं बच्चों को भी हो सकती है और इनफैक्ट बच्चों में ये बीमारियां काफ़ी सीरियस भी हो सकती है। इसलिए सभी पेरेंट्स को या पालकों को इन बीमारियों के बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। ये बीमारियां, कुछ बीमारियां इनमें से ऐसी है जो मच्छरों से फैलती है जैसे dengue या malaria. कुछ बीमारियां इसमें से ऐसी है जो पानी की वजह से फैलती है या दूषित पानी पीने की वजह से फैलती है या फिर दूषित पानी में खेलने की वजह से फैलती है। तो टाइफॉइड और हेपेटाइटिस ये बीमारियां दूषित पानी पीने की वजह से फैलती है और लेप्टोस्पायरोसिस ये ऐसी बीमारी है जो ख़राब पानी में बच्चे बहुत ज़्यादा अगर एक्सपोज होते हैं या पानी में खेलते हैं उससे ये बीमारियां हो सकती है। तो ऑब्वियस सी बात है कि जिस जिस कारण से ये बीमारियां होती है उससे अगर बच्चों को आप बचाएं तो वो बीमारियां बच्चों को नहीं होगी। जैसे मच्छरों से होने वाली बीमारियों से बचने के लिए बच्चों को मच्छर ना काटे इसकी केयर लेना ज़रूरी है। तो इसके लिए बच्चे जब भी बाहर खेलने के लिए जाते हैं तो मस्कीटो रिपेलेंट्स यूज़ करना या फिर फुल स्लीव्स कपड़े पहनना, इससे चांसेस बहुत कम हो जाते हैं कि बच्चों को मच्छर काटे।
दूसरा ये कर सकते हैं कि मानसून के शुरू होने के पहले या बारिश के मौसम के पहले ऐसी चीज़ें जहाँ पे मच्छर पनपते हैं वो घर से या घर के आजू बाजू से निकाल दी जाए। कॉमनली ये जगह ऐसी होती है जहाँ पानी छोटी छोटी क्वांटिटी में जम के रहता है, जैसे गमलों में या कूलर्स में या एसी में। तो एसी सर्विसिंग करना या कूलर्स पूरा, कूलर से पानी निकाल के उसके टब्स को पूरा ड्राई करना या गमलों का पानी निकालना, ये कुछ मेजर्स है जिससे मच्छर ब्रीड नहीं कर पाएंगे और मच्छरों से फैलने वाली बीमारियां भी कम होगी। दूसरा ऐसा है कि दूषित पानी से फैलने वाली बीमारियों से बचने के लिए पानी साफ़, जो भी पानी बच्चे पीते हैं वो बहुत साफ़ होना ज़रूरी है। उबाल के ठंडा किया हुआ पानी पीना या फिर फ़िल्टर्ड पानी पीना या फिर मिनरल वाटर, अगर आप बाहर जा रहे हैं तो मिनरल वाटर पी सकते हैं। खाना जो भी अगर बाहर आप खा रहे हो अवॉइड करना बाहर हुई चीज़ें खा, और वो ये बहुत बड़ा स्टेप है इन्फेक्शंस प्रिवेंट करने के लिए। तीसरा मतलब काफ़ी इनमें से जो बीमारियां हैं वो वैक्सीन प्रिवेंटेबल है, जैसे हेपेटाइटिस ए और टाइफॉइड। तो ये वैक्सीन्स टाइम टू टाइम जैसे भी रिकमेंडेशंस है वैसे लेना ज़रूरी है। एक वैक्सीन का जो लेने से at least five to six years minimum protection मिलता है और अगर बीमारी हो भी जाती है तो काफ़ी कम सीवियरिटी से होती है। तो ये कुछ स्टेप्स है जिससे आप आपके बच्चों को इन इन्फेक्शन से बचा सकते हैं। एट द सेम टाइम मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि कब आपको डॉक्टर की राय लेना ज़रूरी है। बुखार अगर बहुत तेज़ हो या बहुत दिनों तक ना उतर रहा हो या जॉन्डिस होना बच्चों को या कहीं से ब्लीडिंग या रक्तस्राव होना या बच्चा एकदम सुस्त पड़ जाना, खाना पीना छोड़ देना, ये लक्षण जो है ये बीमारी सीरियस होने के लक्षण है। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए बच्चे को तुरंत डॉक्टर के पास लेके जाना ज़रूरी है अगर आपके बच्चे को इन लक्षण, ये लक्षण आपके बच्चे में दिखाई दे रहे हैं तो। I hope कि आपके बच्चे तंदुरुस्त रहे और उन्हें कोई बीमारी ना हो और आप मैं मैंने दी हुई जानकारी का ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग कर पाओ। Thank you.
तो इसी तरह की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए India News के साथ और हमारी वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें।